वहीं रामदास अठावले ने भी एक बड़ा बयान दिया है और कहा है कि शिवसेना का जो कदम है वो आत्मघाती साबित हो सकता है। तो कांग्रेस के सामने शिवसेना झुक गई है, ये कहना है रामदास अठावले का। और उन्होंने कहा कि MAHARASHTRA में सीएम पद पर अठावले ने जो फॉर्मूला दिया था उस पर कोई सहमत नहीं हुआ। दरअसल रामदास अठावले ने फॉर्मूला ये दिया था कि बीजेपी तीन और दो साल शिवसेना का सीएम बने, लेकिन उस पर कोई सहमत होता हुआ दिखाई नहीं दिया। लेकिन अब फॉर्मूले के बाद चेताने की कोशिश यहां पर शिवसेना को की गई है रामदास अठावले के जरिए, जिन्होंने कहा है कि जो राजनीतिक उथल-पुथल चल रही है, जो कयास लग रहे हैं, उस बीच जो कदम शिवसेना अगला उठाने जा रही है वो उसके लिए आत्मघाती साबित हो सकता है।
नहीं, बाला साहब ठाकरे रहते थे तो शायद कांग्रेस और NCP का सपोर्ट लेकर मुख्यमंत्री बनना पसंद नहीं करते थे। बाला साहब इसमें से कोई ना कोई तो मार्ग निकालते थे। बाला साहब बीजेपी के नेताओं को समझाकर दो साल के लिए, ढाई साल के लिए मुख्यमंत्री पद लेते थे, या फिर <coughs> डेप्यूटी सीएम के पद को भी मतलब पद पर भी सहमति दर्शाने का काम वो करते थे, लेकिन कांग्रेस पार्टी का और NCP का सपोर्ट लेकर सत्ता में जाने की कोशिश बाला साहब नहीं करते थे, ऐसा मुझे लगता है। और शिवसेना का जो ये निर्णय है, ये निर्णय आत्मघाती का निर्णय है, शिवसेना की उम्मीद को धक्का देने वाला निर्णय है। शिवसेना जो संघर्षशील थी, वो संघर्षशील शिवसेना एकदम कांग्रेस और NCP के सामने झुक गई है, <coughs> ऐसा मुझे लगता है।